हलो प्रेंट्स मैं मनोज मंत्रा आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बिजनेस मंत्रा बिजनेस मंत्रा पर आपका सौगत है इस चैनल के मादधम से हम नए बिजनेस आइडियाज, अर्ड मनी, मोटिवेशन, मेनेजमेंट, मार्केटिंग, पबिलिसिटी आदी के बारे मे जान करी देते हैं, आज हम मसाला चाय मैनुफेक्टिंग बिजनेस के बारे में जान करी दे रहें, जड़ी आप किसी नए मैनुफेक्टिंग बिजनेस सुरू करने की दलास में हैं तो आप के लिए मसाला चाय मैनुफेक्टिंग का बिजनेस काफी फाइदे मन्ध हो सकता ह आजकर लोग चाय के सासत मसाला चाय का इस्तेमाल खूब कर रहे हैं अनेक छोटी बड़ी कमपनी मसाला चाय बना कर काफी अच्छा पैसा कमा रही है मसाला चाय क्या है इस बारे में अच्छे से जान लेते हैं चाय के लिए चाय पत्ती का इस्तेमाल किया जाता है वहीं मसाला चाय में अध्रग, तुलसी, पुदिना, सौंप, लॉंग, लाइची, काली मिर्च अधी दरच चाय तयार की जाती है इसे दादी मा का नुश्का या आयरवेज नुश्का कह सकते हैं जो अक्सर सर्दी जुखां, खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है पर अब लोग इन्हें अन्य समय में भी पीने लगे हैं यहीं नहीं स्वागत के लिए चाय के अलावा मसाला चाय भी पेस करने लगे हैं पैकेट वाले मसाला चाय की बज़ाए टी बेक के रूप में इसका इस्तेमाल अधिक होने लगा है क्योंकि यह तैयार करने में असान होता है। इसकी डिमांड को देखते हैं इसका बिजनेस शुरू करना काफी फायदेवाला सा होदा होगा। ज़िए आप मसाला चाय का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास मसाला चाय की अच्छी रेसिपी उनी ज़रूरी है। ज़िए मसाला चाय की रेसिपी नहीं है तो आप यूटूब या ब्लॉग पर इस बारे में सर्च कर सकते हैं। यूट्टूब या ब्लॉग पर बहुत सारी मसाला चाय की रेसिपी मिल जाएगी, इनमें से कुछ रेसिपी को पहले तैयार करके उन्हें टेस्ट कर ले, जो सबसे अच्छी लगे उस रेसिपी को सिलेक्ट कर ले, अब आप मसाला चाय प्रोडेक्शन शुरू कर सकते हैं, मसाला चाय मैनुफ्रेक्शन बिजनेस शुरू करने के लिए मसीन वह रा मेटेरियल कहां मिलेगा, कौन से लाइसेंस की आउस्सक्ता होगी, इसके मार्केटिंग कैसे करें, इस बारे में अधिक जानकारी के लिए बिजनेस मंत्रा ब्लॉग पर विजिट करें, इसका लिक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, एक नए बिजनेस मंत्रा के साथ, बुट बाय, टेक चेर